Good morning students, welcome to class third. I am your SST teacher. बच्चों, आज मैं आपको एसएसटी का लेसन 16 मुंबई एक्सप्लेन करूंगी। मुंबई महाराष्ट्र की राजधानी है। ये भारत का सबसे अधिक प्रसिद्ध शहर है। ये सबसे अधिक मांग के बाद हमारे देश के महानगरों में से एक है। संसार और संपूर्ण भारत से लोग मुंबई में काम की खोज में और टूरिस्ट विभिन्न रोचक स्थानों को देखने आते हैं। शहर की मुख्य भाषाएं मराठी, कोंकणी, सिंधी, हिंदी और इंग्लिश हैं। अब है लोकेशन। मुंबई भारत के पश्चिमी कोस्ट पर अरेबियन सी के पास स्थित है। जब पुर्तगालियों ने शहर का पद भार संभाल लिया था तो वे इसे बोम भैया कहते थे। बाद में इसे बॉम्बे कहा जाता था। अब इसे मुंबई कहते हैं। ब्रिटिश के द्वारा मुंबई को एक सी पोर्ट के रूप में विकसित किया गया। ये संसार का सबसे अधिक व्यस्त सी पोर्ट यानी बंदरगाह है। यहाँ से प्रत्येक दिन विभिन्न देशों से अनेक शिप आते हैं और विभिन्न स्थानों पर जाते हैं। निश्चित ही मुंबई महाराष्ट्र की कैपिटल है। महाराष्ट्र सरकार के सभी ऑफिस कार्यालय यहाँ स्थित हैं। गवर्नर यानी राज्यपाल, चीफ मिनिस्टर यानी मुख्यमंत्री, स्टेट मिनिस्टर यानी राज्य मंत्री और दूसरे सरकारी कार्यालय शहर में बसे हैं। महाराष्ट्र का उच्च न्यायालय बॉम्बे हाई कोर्ट भी यहाँ स्थित है। अब है प्लेसेस टू विजिट। मुंबई में चारों ओर टूरिस्ट के आकर्षक के बहुत से स्थान हैं। प्रत्येक वर्ष एक बड़ी संख्या में टूरिस्ट संपूर्ण भारत से मुंबई देखने आते हैं। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई का एक लोकप्रिय सीमा चिन्ह है। ये समुद्र के समीप ताजमहल प्लेस होटल के सामने स्थित है। स्वामी विवेकानंद और छत्रपति शिवाजी जी की प्रतिमा गेटवे ऑफ इंडिया के पास में स्थित है। किंग जॉर्ज फिफ्थ और क्वीन मैरी के इंडिया आने के संकेत में एक बड़ा सा स्ट्रक्चर गेटवे ऑफ इंडिया सन 1911 में मुंबई में बना। यह क्षेत्र बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर बहुत से महत्वपूर्ण ऑफिसेज, बैंक और थिएटर आदि स्थित हैं। मुंबई में अनेक सुंदर बीचेस हैं जैसे चौपाटी, जुहू और बरसोवा आदि, जो प्रत्येक वर्ष हजारों टूरिस्ट को आकर्षित करते हैं।
मैरिन ड्राइव में अरब सागर के सुंदर दृश्य देखने लायक हैं। घोड़ा गाड़ी, hot air balloon, camel rides, झूले और चाट, ये सब जो हैं बीच के मुख्य आकर्षक हैं। मैरिन ड्राइव की शाइनिंग लाइट क्वीन नेकलेस के नाम से लोकप्रिय है। मुंबई में छत्रपति शिवाजी टर्मिनस एक आश्चर्यजनक ढंग से सुंदर और ऐतिहासिक स्टेशन है। प्रारंभ में इसे विक्टोरिया टर्मिनस कहा जाता था। मुंबई में Essel World, hanging garden, Victoria garden, Kamala Nehru park, Jehangir art gallery, Taraporewala aquarium, Victoria and Albert museum, Nehru planetarium and national science centre कुछ दूसरे आकर्षण के केंद्र हैं। एलिफेंटा केव्स भी शहर के पास टूरिस्ट का ठिकाना या रुकने का स्थान है। ये गुफाएँ मुंबई से 10 किलोमीटर दूर एक द्वीप पर स्थित हैं। ये केव्स हाउस भगवान शिव का ध्यान लगाने के लिए फोर रॉक कट टेंपल है। वे अपने सुंदर स्टोन कार्विंग के लिए प्रसिद्ध हैं। मुंबई विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोगों की आस्था यानी विश्वास का घर है। ये सिद्धि विनायक मंदिर पूजा का सबसे अधिक प्रसिद्ध स्थान है। यहाँ भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। समुद्र के राइट साइड में बनी हाजी अली दरगाह और सेंट थॉमस चर्च भी बहुत अधिक लोकप्रिय हैं। 1718 में प्रथम एंग्लिकन चर्च मुंबई में बना है। मुंबा देवी टेंपल, महालक्ष्मी टेंपल और सेंट माइकल्स चर्च कुछ दूसरे प्रसिद्ध धार्मिक स्थान हैं। इंडस्ट्रीज एंड इंस्टीट्यूशन, उद्योग और शिक्षण संस्थान मुंबई में चारों ओर की मिट्टी कॉटन की कृषि के लिए सबसे अधिक अनुकूल है, अर्थात सबसे अधिक अच्छी है। इसलिए भारत में कॉटन टेक्सटाइल का सबसे बड़ा उत्पादक है। दूसरे मुख्य उद्योग केमिकल, खाने के योग्य तेल, वाहन और फ़ूड प्रोसेसिंग है। बॉम्बे हाई अरेबियन सी के में मुंबई के कोस्ट पर कुछ किलोमीटर पर स्थित है। ये एक किनारे से ऑयल फ़ील्ड और इंडिया में पेट्रोलियम उत्पादन का सबसे अधिक प्रसिद्ध शहर है। यहाँ क्रूड ऑयल समुद्र की तली से बाहर निकाला जाता है। Bhabha atomic research centre Mumbai के पास ट्रॉम्बे पर स्थित है। एटॉमिक एनर्जी के विभिन्न उपयोगों की रिसर्च शोधों पर ले जाता है। Tata institute of fundamental research और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ़ टेक्नोलॉजी भी मुंबई में स्थित है।
मुंबई भारत में फ़िल्म इंडस्ट्री के सेंटर केंद्र, सेंटर यानी केंद्र होने का, के कारण भी प्रसिद्ध है। यह फ़िल्म इंडस्ट्री में बॉलीवुड नाम से लोकप्रिय है। सैकड़ों फ़िल्में, टेली सीरियल्स और डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म प्रत्येक वर्ष यहाँ बनाई जाती हैं। एक बड़ी संख्या में स्टूडियोज फ़िल्म उत्पादन में व्यस्त हैं। हॉलीवुड यूएसए में एक ऐसा स्थान है जो संसार में इंग्लिश फ़िल्म प्रोडक्शन का मेन सेंटर यानी मुख्य केंद्र है। ऐसा इसलिए है क्योंकि कभी-कभी मुंबई भारत की हॉलीवुड के रूप में जाना जाता है। अब है क्लाइमेट यानी जलवायु। मुंबई समुद्र के किनारे पर स्थित है, इसलिए यहाँ की जलवायु लगभग पूरे वर्ष भर नर्म यानी मध्यम और हल्की रहती। इस शहर में वर्षा ऋतु में जून से सितंबर तक अत्यधिक वर्षा होती है। अब है फ़ूड यानी भोजन। मुंबई में स्ट्रीट फ़ूड यानी सड़क का खाना बहुत लोकप्रिय है। भेलपुरी, बड़ा पाव, पाव भाजी इस शहर के कुछ प्रसिद्ध स्वादिष्ट भोजन हैं। लोग श्रीखंड और अफलातून जैसी मिठाइयाँ खाकर भी आनंद लेते हैं। मुंबई में बहुत संख्य, बहुसंख्य लोग यानी अधिक से अधिक संख्या में लोग वेजिटेरियन हैं यानी शाकाहारी हैं। अब है फेस्टिवल्स यानी पर्व या त्योहार। मुंबई में विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं। इस प्रकार वे अपने धार्मिक पर्वों को मनाते हैं। सबसे अधिक प्रसिद्ध त्योहार गणेश चतुर्थी है, जो बहुत धूमधाम और दिखावे के साथ मनाई जाती है। उत्सव का अंत दस दिनों में होता है। ग्यारहवें दिन भगवान गणेश की विशाल मूर्तियों के साथ आनंद और भक्ति से जुलूस और परेड निकाली जाती है। परेड के बाद ये मूर्ति समुद्र में विसर्जित कर दी जाती है। मुंबई में बहुसंख्य पुरुष धोती और कुर्ता पहनते हैं और स्त्रियाँ पारंपरिक स्टाइल की साड़ी पहनती हैं। अब है ट्रांसपोर्ट यानी यातायात के साधन। मुंबई का यातायात सिस्टम अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। लोग बृहन मुंबई यानी ग्रेटर मुंबई इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई और लोकल ट्रेन और बसेस में ट्रैवल करते हैं। बहुत सारी डबल डेकर बसेस रोड पर देखी जा सकती हैं। लोकल ट्रेन मुंबई की जीवन शैली का एक ऐसा आधार है जो 70 लाख से भी अधिक लोग ट्रेन बस सर्विस यानी कि रेल सेवा का डेली उपयोग करते हैं। टैक्सी, ऑटो रिक्शाज और फेरीज कुछ दूसरे यातायात के साधन भी हैं। मुंबई भी सभी रूट से देशों के दूसरे भागों से जुड़ा हुआ है। बच्चों, इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन यहीं पर समाप्त है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसका वर्क करवाऊँगी।